दोस्तों yes bank की बात करें, स्टॉक के अंदर आज थोड़ी सी हमें गिरावट देखने को मिली, लेकिन ये जो गिरावट है इसके पीछे वजह है रिटेल इन्वेस्टर जो काफ़ी ज़्यादा डर चुके हैं। उनको लग रहा है कि अब ये लॉक इन पीरियड खुलने के बाद यहाँ पे भारी गिरावट की संभावना बनेगी। लेकिन इसके उलट अगर आप देखें तो एसबीआई का जो डर था वो यहाँ पे खत्म होता हुआ दिखाई देगा। एसबीआई ने अभी अपनी सेलिंग नहीं शुरू की है। और जो सबसे बड़ी बात यह है कि आज इस गिरावट के माहौल में भी आप देखें तो बड़े फंड हाउस की काफ़ी अच्छी खरीदारी हुई है, यानी जो बिकवाली है वो रिटेल इन्वेस्टर की है और बड़े फंड हाउस इस समय भी खरीदारी कर रहे हैं। और ये आप समझ सकते हो कि आने वाले समय में गिरावट का जो दौर है वो इतना लंबा होने वाला नहीं है। भले ही थोड़ा सा आपको यहाँ पे प्रेशर दिखाई दे और वो भी सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर की वजह से है, बाकी ओवरऑल yes bank बहुत ज़्यादा मजबूत लग रही है। तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या yes bank में इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। वैसे अगर yes bank की बात करें तो yes bank बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुकी है पिछले दो तीन साल में, यानी इसका जो रिकवरी है वो बहुत शानदार है। आप ये समझ सकते हो कि 2020 के पहले जो बैंक पूरी तरह से डूब चुकी थी उसको आरबीआई ने एसबीआई के हाथों में सौंपा और जो इसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही शानदार रहा। आप समझ सकते हो प्रशांत कुमार का जो मैनेजमेंट था वो बहुत तेज़ी से काम करते हुए yes bank को एक नई ऊंचाइयों पर लेके आए। आप ये समझ ही सकते हो कि डिजिटल ट्रांजैक्शन में कंपनी ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है और इनका जो बिजनेस है बहुत तेज़ी से बढ़ भी रहा है। तो आने वाले समय में आगे की क्या संभावना बन सकती है और क्या ये स्टॉक वाकई में फिर से थ्री डिजिट में जाने की ताकत रखता है, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बाजार की अगर हम बात करें तो आज 60,348 पर क्लोजिंग थी बीएसई सेंसेक्स की 123 पॉइंट की तेजी के साथ, यानी 0.21% दौड़ा आज हमारा बाजार। बीएसई सेंसेक्स में जो तेजी है वो पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से ठीक है, आज इतनी बड़ी तेजी नहीं बनी लेकिन उसके पहले काफ़ी अच्छी तेजी बनी है। और ये जो रिकवरी है लगभग 1500 पॉइंट की है जो काफ़ी अच्छी है इस रैली के बीच में। निफ्टी फिफ्टी भी वापस 17,754 पर आ चुका है 0.24% की तेजी के साथ। निफ्टी बैंक में भी तेजी थी, लगभग उससे थोड़ी ज़्यादा थी जितनी निफ्टी फिफ्टी में थी। निफ्टी बैंक की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो forty one thousand five hundred seventy seven के स्तर पे पॉइंट फाइव फाइव परसेंट की तेजी थी। निफ्टी पीएसयू बैंक की बात करें तो three thousand nine hundred eighty eight के स्तर पे पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट की तेजी थी। और निफ्टी प्राइवेट बैंक की बात करें तो twenty one thousand one hundred sixty five के स्तर पे पॉइंट सिक्स एट परसेंट की तेजी थी। दोनों में यानी प्राइवेट सेक्टर या फिर पीएसयू बैंक हो एक जैसी ही तेजी, और काफ़ी समय के बाद ऐसा हमें देखने को मिला है कि जो तेजी है दोनों में सेम है।
लेकिन yes bank में वन परसेंट के आसपास की गिरावट है। कह रहे थे कि लॉक इन पीरियड खुलेगा, yes bank के अंदर जो एसबीआई की ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर में वैसा हुआ नहीं है फिलहाल। गिरावट जरूर है क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे अभी भी डर के अपना माल बेच रहे। आप देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत 16.85 पर हुई, यानी निगेटिव शुरुआत हुई। परसों की क्लोजिंग 16.90 की थी। इंट्राडे में 16.40 का लो भी बना और हाई है 16.85 का, यानी पूरे दिन आप देखें तो दबाव ही देखने को मिला। 16.70 पर क्लोजिंग रही है, जहां पे 1.18% की हमें गिरावट देखने को मिली, तो लगभग 1% की गिरावट है। वॉल्यूम देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका 16 करोड़ का वॉल्यूम था, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 27 करोड़ का वॉल्यूम था, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और यहाँ पे देख सकते हो कि परसों 20 करोड़ का वॉल्यूम था, 5 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और आज 12 करोड़ का वॉल्यूम हुआ। तो वॉल्यूम आज थोड़ा सा आपको कम होता हुआ दिखाई देगा। उसके पीछे वजह यह है कि बड़े फंड हाउस यहाँ पे फिलहाल आपको थोड़ी सी कम खरीदारी करते हुए दिखाई देंगे। वो थोड़े से समय वेट एंड वॉच की स्थिति में एक बार वो लॉक इन पीरियड जो है 13 मार्च को जब बड़े जो बैंक है जिसमें काफ़ी बड़े बड़े बैंकों की होल्डिंग है, उनकी भी होल्डिंग की क्या संभावना बनेगी, उसके बाद में उनकी फिर से एक बड़ी खरीदारी भी शुरू हो सकती है या फिर एक पैनिक सेलिंग भी शुरू हो सकती है। अगर हम यहाँ पे एसबीआई की बात करें, उन्होंने 48% की स्टेक ली थी, लेकिन जो लॉक इन पीरियड के तहत उनकी स्टेक थी उसमें उनको मौका था जहाँ पे अपनी स्टेक को कम कर सकते थे, यानी 26% उनकी रखना उनको जरूरी था दिसंबर 2022 तक। तो आप देख सकते हो दिसंबर 2022 तक उनकी 26% की स्टेक थी और ये जो लॉक इन पीरियड है अब ये खुलने वाला है 3 मार्च को, जो खुल चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि समय निकल चुका है, उसके बाद भी एसबीआई की तरफ से यहाँ पे कोई शेयर नहीं बेचे जा रहे। ये बड़ी बात है, यानी अभी हमें देखना होगा कि क्या एसबीआई अपना डिसीजन लेते हैं, क्योंकि एसबीआई ने कहा है कि वो अपनी यहाँ पे कुछ जो स्टेक है उसको ट्रिम करना चाहते हैं, वो कितनी होल्डिंग बेचेंगे वो देखना होगा। फिलहाल तो उन्होंने अभी नहीं बेचा है। 13 मार्च जो आ रही है उस दिन आप देखें तो Axis bank, IDFC first bank, ICICI bank और एचडीएफसी बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक का भी लॉक इन पीरियड खुलने वाला है। क्या ये बैंक भी यहाँ पे अपनी होल्डिंग बेचेंगे या फिर वो अभी रखेंगे, क्योंकि प्रॉफिट तो सबको अच्छा मिल रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे जो खरीदारी है बैंकों की दस रुपये और बारह रुपये के आसपास है, इस समय जो प्राइस है वो काफ़ी ऊपर है, तो प्रॉफिट तो उनको अच्छा खासा मिल रहा है। और yes bank की परफॉर्मेंस देख के बैंकों का जो नजरिया है वो भी पॉजिटिव लग रहा है। पिछले दिन हमने देखा था कि आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक की तरफ से भी क्लियर किया गया है कि लॉक इन पीरियड के बाद भी वो अपने शेयर नहीं बेचेंगे, क्योंकि उनको यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न भी मिल रहा है और एक बढ़ते हुए बैंक में उनकी हिस्सेदारी वो चाहते हैं। अब यहाँ पे हम yes bank की बात करें तो इसको सबसे जो बड़ी राहत मिली है वो है सुप्रीम कोर्ट से। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इनका एटीएन बॉन्ड्स का जो मामला था उसमें फिर से बॉन्ड्स को बहाल कर दिया था। यानी बॉम्बे हाई कोर्ट का कहना था कि आपको जो बॉन्ड्स होल्डर है उनकी रकम को चुकाना होगा। कि यहाँ पे देख सकते हो कि आरबीआई ने इन बॉन्ड्स को राइट ऑफ कर दिया था और इसके पीछे वजह ये थी कि इन बॉन्ड्स की जो प्रकृति थी उसके हिसाब से अगर बैंक को कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसकी जो रकम है वो जीरो हो जाएगी और किसी को कुछ नहीं मिलेगा, और इसी के तहत यहाँ पे किया गया। लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट का कहना था कि मिसलीड किया गया है, बैंक की तरफ से लोगों को भ्रमित किया गया है। उन्होंने इसको सुपर एफडी करके ही बेचा है और इसीलिए यह जो इसमें नुकसान हो रहा है उसकी भरपाई बैंक को करनी होगी। लेकिन अब आप समझ सकते हो कि मामला सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट में सारे पहलुओं को देखा गया, उसके बाद में उन्होंने इसको स्टे लगा दिया, यानी उनके हिसाब से ये फैसले पे अभी अमल नहीं होगा, लेकिन इसकी सुनवाई होगी वापस।
लगभग आप देख सकते हो मार्च के अंत में इसकी शुरुआत वापस सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू होगी और वैसे फैसला जो है वो yes bank के फेवर में आने की ही पूरी संभावना है, क्योंकि yes bank ने जिस तरह से इसको राइट ऑफ किया उसके उनके आप देखो उसकी जो वैलिड वजह है और इसी वजह से जो लीगल डॉक्यूमेंट है वही काम करते। तो ये जो फैसला है आप देख सकते हो कि yes bank के फेवर में ही आने की संभावना है, तो इसमें डर इतनी ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि आज भले ही हमें देखने को मिला कि यहाँ पे गिरावट हुई है और स्टॉक थोड़ा नीचे भी आया है, लेकिन उसके बावजूद भी आज काफ़ी बड़े फंड हाउस की जम के खरीदारी हुई है, रिटेल इन्वेस्टर ने यहाँ पे माल बेचा है। आप देख सकते हो सुबह बाजार खुलते ही नौ बजकर उन्नीस मिनट पर करीब सिक्सटीन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से thirteen lakh eighty six thousand शेयरों की खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर बीस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से eleven lakh twenty five thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी हुई। फिर उसी समय नौ बजकर बीस मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो की प्राइस से ही thirteen lakh seventy three thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। फिर उसके बाद देखें तो नौ बजकर इक्यावन मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twelve lakh ninety eight thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर छः मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से fourteen lakh thirty three thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। फिर एक बजकर उनसाठ मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से eleven lakh twenty four thousand शेयरों की एक और बड़ी खरीदारी हुई। तो उसके बाद देखें तो दो बजकर नौ मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से twenty five lakh forty six thousand शेयरों की एक बम्पर बड़ी खरीदारी हुई। उसके बाद आप देख सकते हो दो बजकर बारह मिनट पर यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से thirteen lakh fifty two thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर तीन बजकर दो मिनट पर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से देख सकते हो ट्वेल्व लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की एक फिर से खरीदारी हुई। और उसके बाद तीन बजकर बारह मिनट पे सिक्सटीन पॉइंट सेवन जीरो की प्राइस से यहाँ पे twelve lakh sixty nine thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो ये तो आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि आज बिकवाली मात्र दो है बड़ी, खरीदारी काफ़ी ज़्यादा है। इसका मतलब बड़े फंड हाउस यहाँ पे इस समय शेयर नहीं बेच रहे, ये शेयर जो बेचे जा रहे हैं वो रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से बेचे जा रहे हैं, इसलिए आपको डरना बिल्कुल नहीं है। अभी हैवी सेलिंग बिल्कुल शुरू नहीं हुआ है, आने वाले समय फिर से एक माहौल पॉजिटिव बन सकता है। आज बाजार के लिए जो सबसे बड़ी गुड न्यूज निकल के आई है कि आज फिर से बाजार में एफआई की तरफ से जम के खरीदारी हुई है। आप ये देख सकते हो एक मार्च को अंतिम दिन था जब उन्होंने फोर हंड्रेड ट्वेंटी फोर रुपीज़ की बिकवाली की थी, लेकिन उसके बाद दो मार्च को उन्होंने twelve thousand seven hundred seventy rupees का नया इन्वेस्टमेंट किया। तीन मार्च को उनका investment two hundred forty six crore rupees का था। छः मार्च को उन्होंने seven hundred twenty one crore rupees की खरीदारी की, लेकिन आज आठ मार्च को three thousand six hundred seventy one crore rupees की बम्पर खरीदारी की। और ये इशारा है कि एफआई फिर से बाजार में लौट आए, यानी बाजार में आने वाले समय एक फिर से तेजी का दौर शुरू हो सकता है। यहाँ पे अगर हम इसके कम्युनिटी सेंटिमेंट को देखें तो स्टॉक के साथ अभी भी बना हुआ है, सिक्सटी एट परसेंट बाई की कॉल है, फोर्टीन परसेंट सेल की कॉल है, एटीन परसेंट होल्ड की कॉल है। यानी इसका मतलब आप समझ सकते हो कि हंड्रेड में से एट्टी सिक्स परसेंट लोग अभी भी इसको लेना पसंद करें, जो काफ़ी बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है। तो बिना डरे निवेश को बनाए रखें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.